बलियापुर के सीओ राम प्रवेश कुमार ने बीसीसीएल लोदना क्षेत्र में कार्यरत आउटसोर्सिंग कंपनी मैसर्स एनटी देवप्रभा के मालिक लोदना एरिया के महाप्रबंधक प्रोजेक्ट ऑफिसर और एरिया मैनेजर के विरुद्ध अलगडिया ओपी में प्राथमिकी दर्ज कराई है।
इसमें रैयतों की जमीन पर जबरन ओवर ओबी डंप गिराने और जमीन हड़पने की साजिश रचने का आरोप लगाया गया है। प्राथमिकी में सबके खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा डालने का भी आरोप है। देवप्रभा के एमडी लाल बहादुर सिंह हैं और इस मुकदमे से बीसीसीएल के अधिकारी भी सकते में हैं। आपको बता दें कि बलियापुर क्षेत्र के सुरुंगा व मुकदा मौजा में विरोध करने के बावजूद यह आउटसोर्सिंग कंपनी रैयतों की जमीन पर ओबी डंप गिरा रहा था। इसके विरोध में ग्रामीण लगातार आवाज उठा रहे थे। उनकी शिकायत पर अंचल अधिकारी ने राजस्व उप निरीक्षक, अंचल निरीक्षक व अंचल जमीन में जांच करवाई। जांच में पाया गया कि देवप्रभा कंपनी ने ग्रामीणों की सहमति के बिना 400 प्लॉट पर मलबा गिराकर 500 फीट ऊंचा पहाड़ खड़ा कर दिया। इसके बदले न ही बीसीसीएल और न ही कंपनी ने रैयतों को कोई भी मुआवजा या रोजगार दिया। वहां ओबी डंप करने से ग्रामीण अधिग्रहण का विरोध कर रहे हैं। प्राथमिकी में कहा गया है कि देवप्रभा कंपनी प्रबंधन एवं बीसीसीएल के महाप्रबंधक को इस संबंध में मौखिक आदेश दिया गया था, लेकिन इस पर ध्यान नहीं दिया गया। इधर प्रशासन मामले की जांच में जुट गया है।
सबसे पहले कि आप इस सुरंगा में हो रहे हैं अत्याचार ओबीडम के द्वारा, जिसमें आप प्रकाशित कर रहे हैं अपने मीडिया के माध्यम से, तो हम सबसे पहले आपको धन्यवाद देंगे। ये बीसीसीएल के द्वारा जो ठेकेदार है, ये ठेकेदार लोगों के डेवलपमेंट के प्रति नहीं, नियोजन के प्रति नहीं, लोगों के छाती में मोम गिराने का काम करने के लिए यहाँ पर आके बसे हुए हैं। ये हमारे जो ज़मीन है वो खेतिहारी ज़मीन थी, जिसमें पूरा का पूरा सिस्टम एकदम ओबी गिराकर ज़मीन को नष्ट कर दिया है, जिसके लिए हम लोग पूरा ग्रामीण इससे बहुत दुखित और बहुत पीड़ित हैं।
जो सूचना मिल रही है कि ओबीडम लगातार रहती ज़मीन पर हो रहा है, ये रवैया निश्चित रूप से कंपनी एवं बीसीसीएल प्रबंधन दोनों का मनमानी है और इस मनमानी के खिलाफ में मासस नए सिरे से आंदोलन खड़ा करेगी, जो आंदोलन निर्णायक होगी। एक तो हम लोग ज़मीन वापस लेंगे या फिर बीसीसीएल को अपने ज़मीन से खदेड़ने का काम करेंगे। ये भी सही है, प्रशासन और प्रबंधन का बार बार आग्रह पर हम लोगों ने वार्ता किया, जिस वार्ता में सहमति बना, उस सहमति को लागू नहीं करके फिर से बीसीसीएल प्रबंधन विश्वासघात कर रही है, विश्वास तोड़ने का काम कर रही है और इसमें रैयत सुरुंगा पंचायत वासियों का विश्वास प्रबंधन पर एकदम ख़त्म हो चुका है। आने वाला समय किसी भी रूप से बीसीसीएल का सहयोग में रैयत ग्रामीण नहीं रहेंगे और एमडीओ को किसी भी हालत में हम लोग यहाँ होने नहीं देंगे।
प्रातः दर्पण न्यूज के लिए धनबाद झारखंड से सिंधु कुमार की रिपोर्ट।